स्वर्गवासी श्रीमती अलका हेमंत पाटिल इनके स्मृति प्रीत्यर्थ। अंध अपंगों को नई नई ऊंचाइयां प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने वाली लेखमाला। Client service department, National Association for the Blind, India के ग्रामीण अपंग सशक्तिकरण कार्य के लिए समर्पित। समाज उद्धारक बंधुद्वय। कहते हैं ना जिस पर गुजरती है उसी को अपने और दूसरों का एहसास होता है। हर कोई अपने सर्वांगीण अनुभवों से दुनिया की तरफ देखकर उसे समझने की कोशिश करते रहता है। वह व्यक्ति खुद पर बीती हुई कठिनाइयों को सफलता से लांघकर अपने आप में पूर्णतः सक्षम हो जाता है, तो वह अपने जैसे दूसरों को भी अपने जैसा सक्षम होते हुए देखना चाहता है। दुनिया में स्वार्थी और अपने आप के भले के लिए कार्यरत होने वाले बहुत सारे मिल जाते हैं, पर दूसरों की भलाई चाहने वाले और करने वाले बहुत ही कम होते हैं। यह काम करने वाला सेवाभावी और सेवाव्रती व्यक्ति ही जीवन में पूर्णतः विकसित होकर अपने आप को प्रस्थापित कर अच्छी खासी ऊंचाई तक पहुंच जाता है। यह काम आसान तो नहीं होता, लेकिन उसे करने में अपने आप को समर्पण भावना से लबालब कर अविरत कार्यान्वित होते हुए राह में आने वाली मुश्किल को लांघने की क्षमता भी विकसित करनी होती है। अपने जीवन का लक्ष्य दूसरों का भला करने में ही समाधान प्राप्त करने वाला व्यक्ति ही अपने हौसलों से उड़ान भरते हुए सेवाधर्म की परिभाषा प्रस्थापित करते हुए सफलता की अत्युत्तम ऊंचाई प्राप्त कर बन जाता है समाज उद्धारक। आज हम इस लेख द्वारा दो बंधुद्वयों से परिचित होने वाले हैं जिनके नाम है: एक श्री रामभाऊ पोकले, दो श्री Sudhakar Pokale. महाराष्ट्र राज्य के अमरावती जिले के धामणगांव रेलवे नामक एक साधारण सा गांव है, जहां श्री विट्ठलराव पोकले एक गरीब परिवार रहता था, जो अपने परिवार का जीवन यापन हिंदुस्तान में खाए जाने वाले पत्ते, नागवेल का पत्ता बेचने का व्यवसाय करते थे। उनके आठ अपत्यों में दो अपत्य Ramrao और सुधाकर जो जन्म से ही दृष्टिबाधित थे। जैसे जैसे वे दोनों पढ़ाई प्राप्त करने की उम्र के हो गए, तो वे भी अपने दृष्टिवान भाई बहनों जैसे स्कूल में जाकर पढ़ना चाहते थे, लेकिन आम स्कूल उन दोनों भाइयों को दाखिला देने में अपनी असमर्थता प्रकट करते हुए उन्हें अंधों के लिए विशेष स्कूल के दाखिल करने की राय देते थे। तब उन्होंने अपने संबंधित और रिश्तेदारों से संपर्क करके नागपुर शहर स्थित अंध विद्यालय का पता ढूंढ लिया, जहां उन बच्चों को रहिवास की सुविधा भी उपलब्ध होती है।
इससे जागरूक पिता की मेहनत रंग लाई और Ramrao और सुधाकर का प्राथमिक शिक्षण नागपुर में सफलता से पूर्ण हुआ। उनके पश्चात उन दोनों ने एस एफ एल उच्च माध्यमिक विद्यालय धामणगांव से ही शालांत परीक्षा के परिणाम आते ही उस गांव को अचरज का सामना करना पड़ा, क्योंकि दृष्टिबाधित Ramrao सबसे ज्यादा नंबर लेकर प्रथम श्रेणी प्राप्त करने वाले उस कस्बे के पहले ही विद्यार्थी थे। इस वजह उनकी होशियारी का डंका पूरे जिले में फैल गया और सब शुभचिंतक सलाह देने लगे उनको आगे की पढ़ाई करने का भी मौका देना चाहिए। इस प्रशंसा से और गुणतालिका में अव्वल आने से Ramrao और सुधाकर दोनों ही शिक्षा विकास प्राप्त करने के लिए प्रेरित हो गए। उस दौरान मुंबई के विक्टोरिया स्मारक विद्यालय में दृष्टिबाधित बच्चों को सिखाने के लिए विशेष शिक्षकों को विशेष प्रशिक्षण दिया जा रहा था। Ramrao ने उस प्रशिक्षण के लिए अपना नाम दर्ज कराकर वह प्रशिक्षण पदविका सन उन्नीस सौ उनहत्तर में सफलता से प्राप्त कर ली। अपने परिवार की खस्ताहाल आर्थिक स्थिति को संभालने हेतु उसने अमरावती शहर के नरेंद्र भिवापुरकार विद्यालय में शिक्षक पद पर नियुक्त होकर एक वर्ष कालावधि में शिक्षक बने। यह काम करते करते उसने अपना शिक्षाव्रत भी जारी रखा और सन 1970 में शिवाजी महाविद्यालय अमरावती से कला स्नातक की पदवी प्रकट कर ली। उसके उपरांत उसने अपना शिक्षक का व्यवसाय भी जारी रखा और सन 1973 में नागपुर विद्यापीठ में हिंदी विषय लेकर स्नातकोत्तर पदवी प्रकट कर ली। सन 1968 में Ramrao की शादी चंद्रकला नामक युवती के साथ हो गई और उनका पारिवारिक जीवन प्रारंभ हुआ। समय समय पर उनका परिवार फल फूल रहा था और उनके परिवार में दो लड़के और दो लड़कियां प्रवेश कर चुके थे। मेहनती चंद्रकला अपने बच्चों का विकास और अच्छा खासा ध्यान रख रही थी। इस वजह से Ramrao को सामाजिक जीवन में अपना योगदान देने के लिए उपयुक्त समय मिलने लगा। उसी दौरान वे के डॉक्टर मदन गोपाल, के आबा साहेब देवस्थले और श्री सुंदरलाल श्रीवास्तव जैसे सामाजिक कार्यकर्ताओं के संपर्क में आए और उन पर अपनी बुद्धिमत्ता की छाप छोड़ने में सफल हो गए। अब तो उन्होंने इच्छा प्रकट की, मैं अपना संपूर्ण जीवन दृष्टिबाधिता सहित सभी प्रकार के दिव्यांगों के कल्याण के लिए समर्पित करने वाला हूँ। उनके इसी निर्धार ने दिन ब दिन अग्रसर होते गए और उनके सामाजिक कार्य में नीचे दी हुई उपलब्धियां हासिल करने में सफल हो गए। सन 1973 में महाराष्ट्र राज्य अपंग शिक्षक संस्था में अपना सक्रिय योगदान देते हुए उस संस्था के शिक्षक और कर्मचारियों के संगठक बन गए।
सन 1977 से उन्नीस सौ तिरासी की कालावधि में वे राष्ट्रीय दृष्टिहीन संघ विदर्भ विभाग के अध्यक्ष बनकर अपने विभाग में अंध कल्याण क्षेत्र में अपना योगदान प्रदान करते रहे। उसी दौरान वे राष्ट्रीय दृष्टिहीन संघ महाराष्ट्र राज्य के मानद अध्यक्ष पद पर भी नियुक्त होकर कार्यरत रहते थे। सन 1985 में उन्होंने अपने ही बंधु श्री सुधाकर जी से मिलकर राष्ट्रीय अपंग कल्याण संस्था अमरावती की स्थापना की, जिसमें सभी प्रकार के अपंगों को शिक्षण, प्रशिक्षण और विकास के उपयुक्त मार्गदर्शन देकर पुनर्वसित किया जाता है। National Association for Welfare of Physically Handicapped नामक संस्था के तहत वे दोनों बंधु आज तक उसी संस्था के द्वारा दिए जाने वाले सेवा प्रकल्पों के विकास करने में कार्यरत है। उसी संस्था के प्रतिनिधि बनकर उन्होंने कई सारे राज्य, राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित हुए सम्मेलनों में अपना सक्रिय सहभाग किया है। सन 1990 में उन्होंने के ठोंबरे गुरुजी और के गंगाधर फडणवीस माजी आमदार के साथ मिलकर नागपुर शहर में कर्णबधिर विद्यार्थियों के लिए कर्णबधिर विद्यालय नागपुर शुरू की, जो आज तक कार्यरत है। सन 1991 में उन्होंने चीखलदरा नामक पहाड़ी कस्बे में अंध विद्यालय शुरू किया, वह भी आज तक कार्यरत है, जहां Ramrao जी ने स्वयं उपप्राचार्य का पद अफलता से निर्वाह किया। आगे चलकर वे निवासी अंध विद्यालय के प्राचार्य पद विभूषित करते रहे। वे दोनों बंधु बदलते हुए परिस्थितियों से प्रभावित होकर एकात्मता शिक्षण पद्धति का अवलंब कर उन्होंने N A W P H technical institute की स्थापना करवाई, जहां सामान्य तथा दिव्यांगों को तंत्र शिक्षण दिया जा रहा है, जिससे दिव्यांगों को अपना सामाजिक तथा आर्थिक पुनर्वसन प्राप्त करने हेतु रोजगार प्राप्त करने की संधि मिल सकती है। सन उन्नीस सौ सत्तासी से उन्नीस सौ पंचानवे के कालावधि में वे महाराष्ट्र राज्य के दिव्यांगों को रोजगार देने वाली आरक्षण समिति के सदस्य के रूप में कार्यरत रहे। सन 1990 से उन्नीस सौ बानवे के दौरान वे आकाशवाणी नागपुर के द्वारा प्रसारित कार्यक्रमों के लिए आयोजित सलाहकार समिति के सदस्यों में सदस्यता हासिल करने में भी कामयाब हुए और दिव्यांगों को प्रेरित करने वाले के सारे कार्यक्रम प्रसारित करने में भी सफल हो गए। सन उन्नीस सौ छियानवे में उन्होंने दृष्टिहीन बालकों के सर्वेक्षण हेतु काय नामक संस्था से मिलकर अपना अंध तथा अपंग कल्याण कार्य विस्तार करने हेतु स्थापित समिति के ऊपर नियुक्त होकर अपना योगदान दिया। वे महाराष्ट्र राज्य सरकार द्वारा गठित की हुई विशेष पाठशाला संहिता समिति पर भी सदस्य रूप में कार्यरत रहे।
सन उन्नीस सौ सत्तानवे में वे R C I rehabilitation council of India द्वारा मान्यता प्राप्त विशेष अंध प्रशिक्षक प्रशिक्षण केंद्र स्थापित करने में भी सफल हो गए। वह केंद्र भी आज तक कार्यरत है। सन एक हजार नौ सौ चौरानवे से पंचानवे में वे भारत सरकार द्वारा कोलंबो प्लान अंतर्गत स्वानसी विद्यापीठ, वेल्स, यूनाइटेड किंगडम यहाँ आयोजित प्रशिक्षण केंद्र के लिए आयोजित किए गए। Ramrao जी ने आयोजित दिव्यांग कल्याण क्षेत्र में जो योगदान दिया उसके लिए वे समय समय पर सम्मानित किए गए। जैसे कि एक सन उन्नीस सौ बानवे में उन्हें भारत के महामहिम राष्ट्रपति जी श्री आर वेंकटरामन द्वारा अपंगों की सेवा में दिए हुए योगदान के लिए राष्ट्रपति पुरस्कार देकर गौरवान्वित किया गया। दो सन 2001 में महाराष्ट्र राज्य के सम्माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा आदर्श राज्य शिक्षक पुरस्कार देकर गौरवान्वित किया गया। तीन सन 2002 में उन्हें मनुष्यबल विकास लोकसेवा अकेडमी मुंबई द्वारा पद्मभूषण सम्मान देकर सम्मानित किया गया। उसी वर्ष उन्हें महाराष्ट्र राज्य के विधान परिषद सभापति श्री ना स फरांदे द्वारा शिक्षक रत्न गुरु गौरव पुरस्कार देकर सम्मानित किया गया। चार सन 2000 में उन्हें टी एस बमंकर पुरस्कार बी एम ए द्वारा देकर सम्मानित किया गया। पाँच शैक्षणिक विकास और सेवा प्रतिष्ठान नागपुर द्वारा भी उन्हें कै मल्ल मानकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। छह सन 2005 में अनोरता विश्वास द्वारा उन्हें द्वितीय अखिल भारतीय प्रतिभा सम्मान देकर गौरवान्वित किया गया। Ramrao जी के कनिष्ठ बंधु सुधाकर ने भी अपने ज्येष्ठ बंधु के पदचिन्हों का अनुसरण करते हुए अपना प्राथमिक शिक्षण लेकर स्नातक तथा स्नातकोत्तर परीक्षाएं अच्छे गुणों से प्राप्त की और दृष्टिहीन व्यक्तियों के लिए विशेष शिक्षक प्रशिक्षण पदविका भी प्राप्त कर ली। इस परीक्षा में वे राष्ट्रीय स्तर पर सबसे अधिक गुण प्राप्त करने वाले मान्यवर बने। सुधाकर ने कानूनी शिक्षण प्राप्त करने हेतु नागपुर विद्यापीठ द्वारा एल एल बी की पदवी प्राप्त कर ली। उन्हें संगीत से अच्छा खासा लगाव है। वे तबला बजाने में भी माहिर है। इसलिए उन्होंने गंधर्व विद्यालय मिरज से तबला विशारद की शिक्षा पूर्ण की। उनकी इन उपलब्धियों से उन्हें डॉक्टर नरेंद्र भिवापुरकर अंध विद्यालय अमरावती में विशेष शिक्षक पद पर नियुक्ति प्रकट हुई। समय समय अनुसार उन्हें उपप्राचार्य और प्राचार्य पद पर पदोन्नति प्राप्त होती गई। उन्होंने अपने विद्यार्थियों की जिज्ञासा बढ़ाने हेतु अनेकोंविध कार्यक्रमों का आयोजन किया। वे दृष्टिहीन विद्यार्थियों को पाठ्यक्रम के अतिरिक्त संसार और विश्व का ज्ञान प्राप्त करने हेतु कई सारी प्रतियोगिताएं तथा प्रश्न मंजूषाओं का आयोजन करते रहे। उन्होंने अपने विद्यार्थियों के लिए स्काउट प्रशिक्षण का भी आयोजन किया।
विद्यार्थियों के अंगभूत कला और हुनर को विकसित करने हेतु कई सारी प्रतियोगिताएं आयोजित की। वे हमेशा उनके सर्वांगीण विकास के लिए दक्ष शिक्षक होने की भूमिका अदा करते रहे। उन्होंने अपने विद्यार्थियों को राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित होने वाली खेल कूद के स्पर्धाओं में भी सम्मिलित करवाने में सफलता प्राप्त की। सन 1978 में उनका विवाह अपने ही समाज के शोभा नामक युवती से संपन्न हुआ। वह अपने सांसारिक जिम्मेदारियों को निभाते निभाते अपने अपत्यों के शैक्षणिक तथा सर्वांगीण विकास करने हेतु कार्यरत रही। इसमें उन्हें सुधाकर जी का भी अच्छा सहकार्य मिला। समय अनुसार उनके परिवार में एक लड़का और दो लड़कियां प्रवेश कर चुकी थी। वे सब आज उच्च शिक्षण प्राप्त कर अच्छे खासे पदों पर नियुक्ति पा चुके हैं। श्री Ramrao और सुधाकर जी इन दोनों ने अपने खुद के दृष्टिदोष को जीवन में उच्च शिक्षा हासिल कर स्वयं को तो यशस्वी जीवन में स्थापित तो किया ही है, परंतु समाज में दिव्यांगों के प्रति जागरूकता फैलाकर उनके पुनरुत्थान कार्य की लौ आज तक जलाए रखी है। उन्होंने प्रस्थापित किए हुए तीन विशेष स्कूलों को और उससे जुड़े हुए कई सारे सेवा कार्यों को कार्यान्वित करते रहने के लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया है और यही कार्य वे अपने जीवन के आखिरी सांस तक करते ही रहेंगे। उनके इस कार्य को स्थापित करने के लिए और कार्यान्वित करते रहने के लिए अनगिनत दानशूर व्यक्तियों ने समय समय पर अपना योगदान दिया है। उनके वे ऋणी हैं। दिन ब दिन यह कार्य दिव्यांगों की जरूरतों को ध्यान में रखते हुए यह कार्य दिन ब दिन विकसित करते रहना जरूरी है। इसके लिए उन्हें और दानशूर सेवाभावी नागरिकों के स्वयंसेवी वृत्ति से योगदान की जरूरत है। आशा है हमारे दयाद्र समाज उनका हाथ बटाकर उन्हें सामर्थ्यशाली बनाएगा। कहते हैं ना, साथी हाथ बढ़ाना, एक अकेला थक जाएगा, मिलकर बोझ उठाना। मेहनत वालों ने जब भी मिलकर कदम बढ़ाया, सागर ने रास्ता छोड़ा, पर्वत ने शीश झुकाया। फौलादी हैं सीने अपने, फौलादी हैं बाहें, फौलादी हैं सीने अपने, फौलादी हैं बाहें। हम चाहे तो पैदा कर दें चट्टानों में राहें। सुधाकर जी 2009 तक अपने शिक्षक की भूमिका तो अदा करते ही रहे, भले ही उन्हें उपप्राचार्य तथा प्राचार्य पद ग्रहण करते हुए व्यवस्थापकीय जिम्मेदारियां निभानी पड़ी, लेकिन आज भी वे अपंग कल्याण के क्षेत्र में अपना योगदान दे ही रहे हैं।
उनका निर्धार है कि मेरे जीवन के आखिरी पल तक इसी कार्य से जुड़ा रहूँगा। आज भी वे नई नई चीजें सीख कर यह अनुभव मेरे दृष्टिबाधित बच्चों को किस तरह दिया जा सकता है, इसलिए कार्यरत है। उन्होंने अपने जीवन में इसी कार्य में कई सारे पद विभूषित किए, जैसे कि राष्ट्रीय अपंग कल्याण संस्था N A W P H Amravati के संस्थापक सचिव 1985 से आज तक, महाराष्ट्र राज्य अपंग संस्था शिक्षक व कर्मचारी संघ के मानद सचिव 1977 से आज तक, दृष्टिबाधितों के लिए विशेष शिक्षण पदविका केंद्र N A W P H Amravati के मानद संचालक सन उन्नीस सौ सत्तानवे से आज तक, National Federation of the Blind Maharashtra राज्य के मानद संचालक 1977 से 1981, National Federation of the Blind Maharashtra राज्य के उपाध्यक्ष 1981 से 1985। जिला पुनर्वास व कल्याणकारी पतसंस्था मर्यादित अमरावती के मानद संचालक और सदस्य, विशेष शाला संहिता समिति महाराष्ट्र राज्य सरकार द्वारा नियुक्त सन 1981 से उन्नीस सौ तिरासी तक राज्य स्तरीय शिक्षकों की संवेदनशीलता बढ़ाने हेतु पुस्तकें छपाई करने हेतु समिति की सदस्यता, अपंगों के लिए मुक्त वातावरण करने हेतु राज्य सरकार द्वारा स्थापित समिति की सदस्यता। सुधाकर जी को आज तक उन्होंने सेवा भावी वृत्ति से किए हुए कार्यों के लिए निम्नलिखित पुरस्कार देकर गौरवान्वित किया हुआ है। एक, राष्ट्रीय अपंग कल्याण संस्था अमरावती नौफ द्वारा शाहू फुले आम्बेडकर पुरस्कार। दो, श्री अजित दादा पाटिल द्वारा नौफ के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार। तीन, the National Association for Welfare of the Physically Handicapped Amravati द्वारा अपंग कल्याण राज्य पुरस्कार 2013। चार, मिति क्रिएशंस द्वारा गगनाला पंख नवे अवार्ड। पाँच, National Association for the Blind द्वारा रुस्तुम अल्पाईवाला अवार्ड। छः, सामाजिक न्याय और विशेष सहाय विभाग महाराष्ट्र शासन द्वारा समाज भूषण पुरस्कार 2018। दोनों बंधुओं ने आज तक अपंग कल्याण कार्यों में मिलजुल कर कई सारे कार्यक्रम और सेवा भावी कार्य किए हुए हैं और उनका यह कार्य अविरत ढंग से आज तक शुरू है। उनके इलाके में उन्होंने तीन विशेष स्कूल की स्थापना कर वे अपंग कल्याण कार्य में अपना बहुमूल्य योगदान दे रहे हैं। उन्हें यह सत्कार्य करने के लिए धन जुटाना बहुत ही मुश्किल कार्य बन रहा है। फिर भी वे दोनों इस चुनौती को अपने बलबूते पर सफल करने की कोशिशें लगातार जारी रखे हुए हैं। उन्होंने अपने इलाके में काफी ब्रेल प्रिंटिंग प्रेस में पाठ्यक्रमिक किताबों की छपाई का विदर्भ इलाके के हजारों अंध विद्यार्थियों को कम से कम कीमत पर उपलब्ध करवा रहे हैं।
वे दोनों हर दम अपने इलाके के दृष्टिबाधितों के सर्वांगीण विकास के लिए जरूरी कार्यक्रम आयोजित कर उन्हें नए नए क्षेत्र से परिचित करवा रहे हैं। उनका यह महान कार्य दिन ब दिन नई नई ऊंचाइयां प्राप्त कर रहा है। वे सभी प्रकार के दिव्यांगों को उचित तकनीकी उपकरण उपलब्ध करवा देने के कार्य में जुटे हुए हैं। उनका प्रमुख कार्य समाज में दिव्यांगों के प्रति जागरूकता निर्माण कर उनके सशक्तिकरण हेतु स्वयंसेवी वृत्ति से सहभाग लेने के लिए प्रवृत्त करना है। उन्होंने आज तक किए हुए कार्यों से विकास के पथ पर आगे बढ़ने वाले सभी दिव्यांगों को रोजगार देने के क्षेत्र में अपना और एक नया मकाम बनाने के योग्य बनाया हुआ है। उन्होंने आज तक कई सारे राष्ट्रीय, राज्य तथा स्थानिक स्तरीय कई सारे सम्मेलनों में हिस्सा लेकर वहां जो जानकारी उन्हें प्राप्त हुई वही उन्होंने अपने इलाके के दिव्यांगों को लाभ स्वरूप देने के लिए हर मुमकिन तरीके अपनाए हुए हैं। मंजिलें हो कितनी भी बड़ी मुश्किल हम तो ठान चुके हैं, हमें विकास के पथ पर अग्रसर होते हुए विदर्भ के पटल पर यशस्विता का ध्वज जरूर फैलते रहना है। हम जरूर कहेंगे, विदर्भ के सीने से दिल चुरा लाया हूँ, चंद टुकड़े दिले मोहब्बत के जमा लाया हूँ, कितना दर्द सहा, कितनी तकलीफें उठाई ये हमारा जी जनता है, ये दीप मेरे न सही इनका दुआ हमारा है। कहानी दिव्यांग कल्याण की है, बयाम पोकले बंधुओं का है। Hemant J Patil, Honorary Secretary, National Association for the Blind, India.